YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
कैबिनेट मंत्री अनिल विज ने जींद उपचुनाव को लेकर जीत का दावा करते हुए ये कहा है कि बीजेपी का जो मुकाबला है वो कोई पार्टी नहीं कर सकती है। विज ने भी कहा कि सुरजेवाला को कांग्रेसियों ने जाल में फंसाया है। वहीं विज ने केजरीवाल पर भी तंज कसा और कहा कि दिल्ली को केजरीवाल ने बर्बाद कर दिया है। विज ने यूपी में सपा बसपा गठबंधन पर भी प्रतिक्रिया जाहिर की है और कहा कि कभी भी इनकी बत्ती गुल हो सकती है। आखिर में अनिल विज ने राहुल गांधी को भी नहीं छोड़ा और उन पर भी सियासी वार किया।
देखिए, वो कुछ करता रहे। दिल्ली को तो उसने कर दिया बर्बाद। ठीक है, दिल्ली में ना आप चल सकते हैं, गाड़ी से बाहर मुंह निकालो तो मुंह काला हो जाता है, कपड़े काले हो जाते हैं, तो इससे दिल्ली तो ठीक हो नहीं रही किसी भी प्रकार से। अब ये वहाँ से किसी भी तरह से भागना चाहता है और इसको हरियाणा के लोग पूरी तरह से पहचानते हैं, अच्छी तरह से जानते हैं। ये हरियाणा विरोधी आदमी है। बात यह है, उत्तर प्रदेश में माइक्रोस्कोप से भी ढूंढने पर कांग्रेस नजर नहीं आती कहीं पर। और जहां तक सपा और बसपा के गठबंधन की बात है, ये तो इसी प्रकार का मेल हुआ जैसे बिजली की दोनों तारें आपस में जुड़ जाएं, तो इसमें फ्यूज उड़ना तो लाजमी है। देखिए, राहुल गांधी के पास कोई भी तथ्य नहीं है, बिना तथ्यों के वो बातचीत कर रहे हैं। और लोकसभा में बहस के दौरान बता दिया, सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला दे दिया कि उसमें कुछ भी गलत नहीं हुआ था, और इसको ये बता दिया कि खाली जहाज का और हथियारों से लदे जहाज की कीमत में फर्क होता है। अब ये जानना चाहता है कि उसमें कौन-कौन से हथियार लगाए तुमने, तो वो तो हम दुश्मन देश को नहीं जानने देना चाहते, और हमें ऐसा लगता है कि ये किसी दुश्मन देश के इशारे पर ही ऐसा कर रहा है।
तो खासे अपने बयानों से जाने जाते हैं और एक बार फिर से अपने विरोधियों को निशाने पर लेते हुए नजर आए हैं अनिल विज।